Hello everyone, welcome back to shape up your life. Monday to Saturday breakfast recipes आपने बहुत पसंद की और उसके बाद ही लंच और डिनर रेसिपीज़ की डिमांड भी आई। Monday To Saturday आपको क्या कुक करना है, अगर प्लान आपके पास रेडी हो तो काम थोड़ा सा ईजी हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आपके नेक्स्ट वीक के लिए फुल लंच मेन्यू। जल्द ही मैं आपके साथ फुल वीक डिनर मेन्यू भी शेयर करूंगी। तो डिशेस वही होती हैं, सिर्फ बनाने में थोड़ा हेर फेर होता है। किस दिन आपको कौन सी डिश बनानी है वो आप अपनी चॉइस और फैमिली की रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेटल कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से Monday को बननी चाहिए ये डिश। वाइट चना खाना अगर आपको भी बहुत पसंद है तो वाइट चने को आपने बहुत तरीके से बहुत बार ट्राई किया होगा। वाइट चना को आप सैलेड में यूज़ कर सकते हैं, वाइट चना से आप ड्राई चना मसाला बना सकते हैं, ग्रेवी चना मसाला बना सकते हैं। लेकिन आज हम बना रहे हैं काली मिर्च चना। हमने काली मिर्च पनीर ट्राई किया है, हमने काली मिर्च चिकन ट्राई किया है। हो सकता मैं गलत भी हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत ही कम लोगों ने काली मिर्च चना ट्राई किया होगा। तो वाइट चना को मैंने रात भर भिगो दिया था, अब उसे बॉयल करने के लिए रख दिया है सिर्फ नमक डालकर। एक विसल आ जाए उसके बाद लो फ्लेम पे 20 से 25 मिनट इसे और पकाएंगे। तीन बड़े प्याज और कुछ हरी मिर्च को ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना के साइड रख देंगे। एक कप मैंने यहाँ पे दही लिया है, जिसे छन्नी में डाल दिया है ताकि उसका पानी पूरा निकल जाए। उसके बाद हम तड़का रेडी करेंगे। तड़का लगाने के लिए अपनी मनपसंद का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर सरसों का तेल ही इस्तेमाल करती हूँ। तो उसे मैंने अच्छे से पहले गर्म होने दिया। जब थोड़ा सा ठंडा हो गया उसके बाद उसमें डालेंगे खड़े मसाले। तो सबसे पहले तेज़ पत्ता डाला है, दो छोटी इलायची डाली है, एक बड़ी इलायची डाली है और साथ ही प्याज और हरी मिर्च का जो हमने पेस्ट रेडी किया है उसे भी इसमें डाल देंगे। अच्छा, प्याज को भूनते वक्त फ्लेम बिल्कुल हाई रखें और लगातार इसे चलाते रहें। प्याज नीचे चिपकना नहीं चाहिए। अक्सर होता यही है, जब ग्राइंड किए हुए प्याज को हम फ्राई करते हैं तो बर्तन के साथ चिपकने लगता है। तो इस चीज़ का खास ख्याल रखिए, प्याज जलना नहीं चाहिए। प्याज अच्छे से ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। उसे थोड़ा सा भून लीजिए। तो जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी प्याज के साथ अच्छे से मर्ज हो चुका है और प्याज का कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। अब इसे पानी डाल के थोड़ा सा हम टेम्परेचर इसका कम करेंगे क्योंकि हमने इसमें दही ऐड करना है और दही ऐड करने से पहले आप फ्लेम ऑफ कर दें। तकरीबन आधा मिनट इसे ऐसे ही चलाते रहिए। उसके बाद फ्लेम ऑन कीजिए, लेकिन फ्लेम को लो रखिएगा और लगातार दही को चलाते रहिए ताकि दही फट ना जाए। इधर चने भी बॉयल हो चुके हैं। इसमें से चार से पाँच चम्मच चने निकाल कर हम उन्हें ग्राइंड करके उनका पेस्ट रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे दही मसालों के साथ अच्छे से पक चुका है। इसमें से तेज़ पत्ता हम निकाल के बाहर रख देंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर।
इन सब चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद वो पेस्ट इसमें ऐड करेंगे जो चनों को ग्राइंड करके हमने बनाया था। तो वो पेस्ट इसमें डालने के बाद डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर, जो कि इसका मेन इंग्रेडिएंट है। मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो कुटी हुई काली मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें बॉयल किए हुए चने डाल देंगे उसके पानी के साथ। ये रेसिपी ड्राई नहीं बनती है, थोड़ी सी ग्रेवी इसमें बनेगी। तो अब चनों को अच्छे से बॉयल करना है हमें कम से कम भी 10 से 12 मिनट, ताकि सारे मसाले वगैरह अच्छे से चनों के साथ मिल जाएँ और एक थिक ग्रेवी बन जाए। आधे चम्मच से भी कम मैंने इसमें काला नमक डाला है, इससे भी फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। जब आपको लगे कि अच्छी सी ग्रेवी बन चुकी है, उसके बाद फ्लेम ऑफ कर दें। लास्ट में इसमें कसूरी मेथी डालना बिल्कुल मत भूलिएगा, इसका अलग ही फ्लेवर होता है। आप चाहें तो बाद में इसमें हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। कढ़ी पकौड़ा विद राइस बने हो तो खुशबू घर के बाहर तक जाती है। और आपकी और मेरी रेसिपी में क्या डिफरेंस है बताइएगा ज़रूर। तो ट्यूसडे को बनेगी पकौड़े वाली कढ़ी। जब भी कढ़ी पकौड़े बनाने हो तो सबसे पहले हम तैयारी करते हैं पकौड़े बनाने की। तो उसमें कई लोग बारीक काट के प्याज डालते हैं, कुछ लोग लंबा प्याज डालते हैं मेरी तरह, और कुछ लोग प्याज नहीं भी डालते हैं। तो मैंने यहाँ पे लंबा लंबा प्याज काट के साइड रख लिया है। उसके बाद बेसन में डाला है थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। इन्हें पहले अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। अब इसमें तो कोई ऐसी अनोखी चीज़ नहीं है जो मैंने की है, आप नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप बिगनर हैं और कढ़ी पकौड़ा बनाना सीखना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपको बहुत बेस्ट लगेगी। थिक सा पेस्ट बन जाए उसके बाद वो कटा हुआ प्याज, साथ में कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। बटर डालना ऑप्शनल है, डालना चाहें तो डाल सकते हैं। पकौड़ों का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और पकौड़ों को जस्ट फ्राई करने से पहले डालेंगे थोड़ा सा इसमें बेकिंग सोडा। और बस तेल गरम गरम होना चाहिए और गरम गरम तेल में पकौड़े फ्राई करते जाइए। अगर तेल ठंडा होगा तो पकौड़े एक तो बहुत हार्ड बनेंगे और उनका टेस्ट बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है। लेकिन तेल इतना भी उबलता हुआ नहीं होना चाहिए कि एकदम से पकौड़े फ्राई हो जाएं और अंदर से कच्चे रह जाएं। तो तेल को मीडियम सा गर्म रखिए और फ्राई करके उन्हें निकाल के साइड रखते जाइए। एक बार पकौड़े फ्राई हो जाएं उसके बाद दही में बेसन घोलने की तैयारी कर लीजिए। तो यहाँ पे दही में मैंने तीन बड़े चम्मच बेसन डाला है, साथ ही डाला है थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा डाला है इसमें नमक। विस्कर या फिर हैंड ग्राइंडर की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए। और उसके बाद मैंने उसी कढ़ाई से काफ़ी तेल निकाल दिया है, तड़के के लिए तेल उसमें थोड़ा सा छोड़ा है। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्च, ज़ीरा और साथ ही इसमें डालेंगे प्याज। और प्याज को भूनने का सेम ही फॉर्मूला है, हमेशा प्याज को हाई फ्लेम पे रोस्ट कीजिए। प्याज ब्राउन हो जाए उसके बाद इसमें डालिए जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसे भी थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम सीजनिंग, थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है, हल्दी पाउडर डाला है। मसालों को अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद इसमें डाल देंगे वही दही जिसमें हमने बेसन घोल के साइड रखा था।
तो ये बेसन वाला दही डालते वक्त आपने फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और लगातार इसे चलाते जाना है। साथ ही थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल देंगे, लेकिन रुकिएगा नहीं, जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए तब तक कंटिन्यूसली इसको चलाते जाना है, अदरवाइज़ ये दही फट जाता है और फिर कढ़ी बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती। हरी मिर्च का पेस्ट बना के या फिर हरी मिर्च काट के आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने प्याज के साथ साथ ही हरी मिर्च भी इसमें काट के डाल दी थी। तो कढ़ी में बॉयल आ चुका है, लेकिन अब है इसका मेन पार्ट। इसमें लगाएंगे हम छौंक, क्योंकि छौंक लगाए बिना कढ़ी टेस्टी नहीं बनेगी। तो अब हम तेल में डालेंगे थोड़े से कड़ी पत्ता, ज़ीरा और साथ ही इसमें डालेंगे थोड़े से मेथी के दाने, कुछ सरसों के दाने, साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हींग और बस लगा देंगे कढ़ी को छौंक। यहाँ पे मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगी, बॉयल आने के बाद लो फ्लेम पे कढ़ी को कम से कम एक घंटा ज़रूर पकाना चाहिए। आप चाहें तो दो घंटे भी पका सकते हैं, क्योंकि कढ़ी जितना करती है उतनी ही टेस्टी बनती है, लेकिन मिनिमम टू मिनिमम एक घंटा ज़रूर। वेडनेसडे को लंच में बनाइए शाही पनीर, और रेसिपी इतनी इजी है कि आप कहेंगे कि ये तो मैं रोज़ बना सकती हूँ। तो सबसे पहले पैन में तेल और उसके बाद उसमें सारे सूखे मसाले, तेज़ पत्ता डाला है, दालचीनी डाली है, छोटी इलायची डाली है, बड़ी इलायची डाली है और दो लौंग डाले हैं काली मिर्च के साथ, और साथ ही में इसमें डाल देंगे कुछ बादाम और साथ में काजू। जब ये खड़े मसाले और ड्राई फ्रूट अच्छे से रोस्ट हो जाए उसके बाद इसमें डालेंगे ढेर सारे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन सात से आठ टमाटर लिए थे। कुछ भी इसमें नहीं जाएगा और ना ही इसमें प्याज जाएगा, ना ही इसमें लहसुन जाएगा। उसके बाद टमाटरों में बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के उसे कवर कर दीजिए ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएं। जब टमाटर मीडियम गल जाएं उसके बाद इसमें डालेंगे दूध। तो सात से आठ टमाटर थे, उसमें एक कप डाला मैंने दूध और बिल्कुल लो फ्लेम करके इसे 10 से 15 सेकंड पकाया और बस फ्लेम ऑफ कर दिया। ठंडा कर लेंगे इस मसाले को और उसके बाद इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड ऐसे कीजिए कि सारे खड़े मसाले प्लस ड्राई फ्रूट अच्छे से उसका पेस्ट बन जाए ताकि आपको इसको छानने की कोई ज़रूरत ना रहे। उसके बाद उसी पैन में मैंने थोड़ा सा बटर डाला है, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा हल्दी डाली है, साथ ही लाल मिर्च का पाउडर डाला है और साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा शाही पनीर मसाला या फिर किचन किंग डाल सकते हैं। अगर दोनों आपके पास नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल सकते हैं। उसके बाद जो टमाटरों को ग्राइंड करके हमने प्यूरे रेडी किया था वो इसमें डाल देंगे और इसे बॉयल आने देंगे, लेकिन बॉयल आने तक इसे चलाते रहिए। और साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, मतलब नमक अपने स्वाद के अनुसार। तो बस अब क्या रह गया, पनीर काट के डाल दीजिए और साथ ही इसमें डाल दीजिए कसूरी मेथी। अब डालनी है आपको क्रीम या मलाई, वो आपकी अपनी चॉइस है, मतलब डालनी ज़रूर पड़ेगी, चॉइस आपकी है कि आप कितनी डालना चाहते हैं। तो लीजिए रेडी हो गया वेडनेसडे का लंच, बहुत ही इजी शाही पनीर।
थर्सडे को बनाएंगे साबुत मसूर की दाल। अब आप कहेंगे इसमें क्या स्पेशल है? स्पेशल कुछ नहीं, वेडनेसडे को शाही पनीर खाया है तो थर्सडे को सिंपल सी दाल बढ़िया है। साबुत मसूर की दाल को अच्छे से धोकर एक घंटा भिगो दीजिए, उसके बाद इसे बॉईल करने रखिए। तो बॉईल करते वक्त इसमें मैंने डाला है एक तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, साथ ही इसमें नमक डाल के इसको चढ़ा देंगे। एक विसल आ जाए तो पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे और कुक करेंगे। लेकिन मैंने दाल को बॉईल करने के लिए इलेक्ट्रिकल कुकर में रखा है, तब तक दूसरे काम निपटा लेते हैं। जिस बर्तन में दाल को तड़का लगाना है उसी बर्तन में सबसे पहले साबुत लहसुन और साबुत लाल मिर्च को हम रोस्ट कर लेंगे। इसे रोस्ट करने में कम से कम भी आपके डेढ़ दो मिनट तो लगेंगे। जब लहसुन रोस्ट हो जाए, ब्राउन हो जाए, तो उसे निकाल के हम साइड रख देंगे। लहसुन थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद इसका पेस्ट बना के हमें रख लेना है। लास्ट में जब हम दाल को इसका छौंक लगाएंगे तो दाल देखिएगा कितनी बढ़िया बनेगी। अब इस दाल के शुरुआती तड़के में कुछ भी स्पेशल नहीं है, वही ऑयल में थोड़ा सा हींग डाला है, थोड़ा सा ज़ीरा डाला है, प्याज डाल देंगे कटा हुआ, साथ ही इसे हाई फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे ब्राउन होने तक। उसके बाद इसमें डालेंगे हम सीजनिंग, थोड़ा सा इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर। मसालों को अच्छे से मिला लीजिए। तो उसके बाद जो हम सेम करते हैं, टमाटर डाल देने हैं। अब टमाटरों में थोड़ा सा पानी डाल के कवर कर दीजिए और टमाटरों के गलने तक इसे पकने दीजिए। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालकर जब हम कवर कर देते हैं तो टमाटर जल्दी गल जाते हैं और हमारा काम भी जल्दी हो जाता है। और दाल भी बहुत अच्छे से बॉयल हुई है, तो बस टमाटर गल जाएं तो दाल इसमें डाल देंगे। इसे थोड़ा टाइम चलाते रहिए। अगर दाल आपको ज़्यादा गाढ़ी लगी तो पानी गर्म करके थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन कभी भी हो दाल में पानी डालें तो कम से कम भी पाँच से छः मिनट इसे अच्छे से उबाल आने दें। थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक इसमें ऊपर से डाल रही हूँ, टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अब आखिर में लगाएंगे इसमें छौंक, थोड़ा सा बटर डाला है, कसूरी मेथी डाली है, थोड़ी सी स्लिट हरी मिर्च डाली है, साथ ही वो गार्लिक और सूखी लाल मिर्च का पेस्ट इसमें डाल दिया है। तो बस दाल को छौंक लगा दीजिए और छौंक लगी दाल खाने में कितनी अच्छी होती है ये आप भी बहुत बढ़िया से जानते हैं। फ्राइडे को बनाएंगे आलू मटर की सूखी वाली सब्जी। कैसे बनानी है? तेल में डालेंगे एक तेज़ पत्ता, दो सूखी मिर्च, थोड़ा सा हींग, साथ ही डालेंगे इसमें राई, ज़ीरा डालेंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को भून लेना है। उसके बाद इसमें डालना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब जिंजर गार्लिक पेस्ट जब तक भुन रहा है तब तब तक हम पानी में डाल देते हैं कुछ पाउडर मसाला। नमक डाला है, हल्दी डाली है, लाल मिर्च का पाउडर और साथ ही इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। पानी डाल के इसका एक पेस्ट सा रेडी कर लेंगे। सूखी सब्जी में मसाले अगर हम इस तरह से डालते हैं तो मसाले जलते नहीं हैं और फ्लेवर भी अच्छा आता है।
तो प्याज लहसुन भुन गया, उसके बाद वो मसाले डाल दिए और क्रश किए हुए टमाटर डाले हैं। मतलब चॉपर में मैंने अच्छे से टमाटरों को बहुत बारीक करके चॉप कर लिया था, उसके बाद वो डाल दिए, साथ में कटी हुई हरी मिर्च डाली है। मटर आजकल मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है, फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। विंटर्स में भी मटर को छील के मैं फ्रीज़ कर लेती हूँ और उन्हीं का इस्तेमाल करती हूँ। जब भी आपको चाहिए थोड़ा सा उसमें गर्म पानी डालिए, ड्रेन कर दीजिए पानी को, उसके बाद इसको जैसे चाहे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू मैं बॉयल करके रखती हूँ, जिस वीक मुझे पता होता है कि मैंने आलू की कोई सब्ज़ी बनानी है तो हमेशा आलू बॉयल कर लेती हूँ और उसे फ्रिज में रख देती हूँ। तीन तीन दिन तक आलू ख़राब नहीं होते और हर सब्ज़ी में जब भी आप बॉयल आलू डालते हैं तो बहुत अच्छी बनती है वो सब्ज़ी। बहुत ही थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि मसाले और आलू मटर वगैरह आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। ग्रेवी नहीं बनानी है, बिल्कुल हम सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं। और लास्ट में अगर कसूरी मेथी नहीं डाली, मतलब डालना भूल गए, तो सब्ज़ी का टेस्ट नहीं आएगा। सैटरडे को बनाएंगे रोंगी। आप चाहें तो आलू रोंगी बना सकते हैं, आलू रोंगी चपाती के साथ अच्छी लगती है, लेकिन राइस के साथ खाना चाहें तो सिर्फ रोंगी बनाइए, यानी कि लोबिया। जब भी मैं लोबिया बनाती हूँ तो रात भर इसे भिगो के रख देती हूँ। उसके उसके बाद बॉयल करते वक्त इसमें डालेंगे सिर्फ नमक और हल्दी और बॉयल करने रख देंगे। एक विसल आ जाए तो वही 20 मिनट इसे और पकाना है। प्याज इसमें चॉप करके ही डालेंगे, लेकिन टमाटरों के साथ मैंने लहसुन को और कुछ काजू डालकर उसका पेस्ट बना लिया है। तड़का लगाएंगे, ऑयल में डाला है तेज़ पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च, दो लौंग डाले हैं और साथ ही डालेंगे ज़ीरा। प्याज डाल के अच्छे से ब्राउन होने तक इसको भून लेंगे। और वही टमाटरों वाला जो हमने पेस्ट रेडी किया है काजू और लहसुन को मिला के, वो इसमें डाल देंगे। तो, तो बस इसे अच्छे से भूनना है जब तक टमाटरों का कच्चापन नहीं चला जाता। पाउडर मसालों में धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर डाला है। बस बॉयल किया हुआ लोबिया डाल के इसे 10 मिनट और अच्छे से बॉयल होने देना है। तो बस आपकी लोबिया की बहुत ही टेस्टी सब्जी रेडी हो जाएगी। कसूरी मेथी ज़रूर डाल दीजिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.